नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का Sansad TV में और मैं हूं आपके साथ अमृता चौरसिया।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ पराक्रम सिंह शेखावत।
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए आज सुबह 11 बजे लोकसभा में केंद्रीय बजट पेश करेंगी। उसके बाद बजट की एक प्रति राज्यसभा के पटल पर रखी जाएगी। अब से ठीक तीन घंटे बाद जब लोकसभा में वित्त मंत्री अपना चौथा बजट पेश करेंगी तो अगले वित्तीय वर्ष के लिए सरकार की योजनाओं की तस्वीर सबके सामने होगी।
साल 2017 से पहले तक rail budget अलग से पेश किया जाता था, लेकिन 2017 में इसे आम बजट में मिला दिया गया। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण का ये लगातार चौथा बजट है। बतौर वित्त मंत्री उनके नाम सबसे लंबा बजट भाषण देने का भी रिकॉर्ड है। कोरोना महामारी की तीन लहर का सामना करने के कारण इस बजट में सरकार के सामने हर बार के मुकाबले चुनौतियां ज्यादा हैं।
बिल्कुल, वित्त मंत्री ने बजट सत्र के पहले दिन कल यानी कि संसद में पेश आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 में कहा कि आने वाला वर्ष निजी क्षेत्र के निवेश में तेजी के लिए पूरी तरह से तैयार है। वर्ष 2022-23 के लिए विकास का अनुमान इस धारणा पर आधारित है कि भविष्य में अर्थव्यवस्था पर महामारी का असर नहीं होगा। साथ ही 2020-21 में 7.3% तक आने के बाद 2021-22 में अर्थव्यवस्था के वास्तविक रूप में 9.2% बढ़ने का अनुमान है। बहरहाल कोरोना की मार और उसके बाद की बनी आर्थिक परिस्थितियां ये तय करेंगी आज पेश होने वाले बजट की दशा और दिशा क्या होगी।
आर्थिक समीक्षा से मिले संकेत आगामी बजट के लिए क्या इशारा कर रहे हैं, खासकर हम जानेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ और टैक्स के मोर्चे पर किस तरह के संकेत हैं, बजट में किन सेक्टर्स पर सरकार का खासा जोर रहेगा जिससे विकास की पटरी पर बजट की रेल तेजी से दौड़ सके। आम बजट 2022-23 से जुड़े इन पहलुओं पर चर्चा करने के लिए बेहद खास मेहमान स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सुरोजीत गुप्ता, आप सीनियर एडिटर हैं टाइम्स ऑफ इंडिया के। बहुत बहुत स्वागत सुरोजीत जी आपका। साथ ही इस चर्चा में हमारे साथ जुड़ रहे हैं डॉक्टर एस पी शर्मा, आप चीफ इकोनॉमिस्ट हैं पीएचडी चैम्बर से। बहुत बहुत स्वागत सर आपका भी।
बिल्कुल, और पराक्रम, इसके साथ ही हमारे साथ जूम पर दो और खास मेहमान जुड़े हैं। मोनिका हलन हैं, अब ऑथर एंड एडजंक्ट प्रोफेसर हैं एनआईएसएम। साथ ही डॉक्टर यामिनी अग्रवाल हैं, आप professor of finance at Indian Institute of Finance. आप दोनों का भी बहुत स्वागत Sansad TV में।
और चर्चा की शुरुआत मैं सुरोजीत जी आपसे करना चाहूंगा। सबसे पहला सवाल, यदि हम बात करें, हम समीक्षा करेंगे तमाम सारी, चूंकि हेल्थ अपने आप में महत्वपूर्ण है और अलग-अलग सेक्टर्स की हम समीक्षा करें, उससे पहले एक नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर।
जी बिल्कुल।
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण सुबह 11 बजे लोकसभा में पेश करेंगी आम बजट। राज्यसभा में भी रखी जाएगी बजट की कॉपी। Sansad TV पर दिन भर विशेष प्रसारण।
स्वास्थ्य, कृषि, टैक्स और रोजगार से जुड़ी घोषणाओं पर होगी सबकी नजर। बुनियादी ढांचे की मजबूती पर होगा जोर। एमएसएमई समेत विभिन्न क्षेत्रों के लिए वित्त मंत्री कर सकती हैं कई कदमों का ऐलान।
इस बार भी पेपरलेस होगा आम बजट। बजट भाषण पूरा होने के बाद मोबाइल ऐप पर उपलब्ध होंगे बजट दस्तावेज। 2021-22 में पहली बार पेश किया गया था पेपरलेस आम बजट।
कोरोना महामारी से पहले की स्थिति से भी आगे बढ़ चुकी है आर्थिक गतिविधियां। आर्थिक सर्वे पर प्रधान आर्थिक सलाहकार संजीव सान्याल का बयान। 2022-23 में जीडीपी में 8 से 8.5% की वृद्धि का अनुमान।
आम बजट से पहले अच्छी खबर, जनवरी में एक लाख अड़तीस हजार करोड़ रुपए रहा जीएसटी संग्रह। कोर सेक्टर का उत्पादन भी दिसंबर 2021 में तीन दशमलव आठ प्रतिशत बढ़ा।
कोरोना की तीसरी लहर के बीच आज वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन आम बजट पेश करेंगी। महामारी के दौरान लोगों की जिंदगी भी बदली है और जरूरतें भी। ऐसे में इस बजट से लोगों की उम्मीद भी अलग है।
ये नरेंद्र मोदी सरकार का दसवां और निर्मला सीतारमण का चौथा बजट है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए आज सुबह 11 बजे लोकसभा में केंद्रीय बजट पेश करेंगी। उसके बाद बजट की एक प्रति राज्यसभा के पटल पर रखी जाएगी।
ये दूसरी बार होगा जब वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन पेपरलेस बजट पेश करेंगी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन का हर बजट कुछ न कुछ खास रहा है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने 2019 में जब अपना पहला बजट पेश किया था, तब उन्होंने ब्रीफकेस में बजट दस्तावेज लाने की परंपरा तोड़कर बही खाते में बजट पेश किया था।
2020 में उन्होंने सबसे लंबा बजट भाषण दिया था। निर्मला सीतारमण ने कोरोना महामारी के बीच जब अपना तीसरा बजट 2021 में पेश किया तो इस बजट ने भी देश के पहले डिजिटल या पेपरलेस बजट होने का इतिहास बनाया।
इन तीन तस्वीरों के जरिए भी आप देख सकते हैं कि कैसे अलग-अलग वर्षों में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने बजट पेश किया। भारतीय परंपरा के अनुसार बही खाते के रूप में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने बजट पेश करने की शुरुआत की। तो जो बजट पेश करने की परंपरा रही है, जो प्रक्रियाएं रही हैं, उनमें भी कई महत्वपूर्ण बदलाव किए गए हैं। ये तीन तस्वीरें आप इस वक्त देख रहे हैं, वर्ष 2019-20, वर्ष 2020-21 और वर्ष 2021-22। तो ये बजट अपने आप में महत्वपूर्ण है और बहुत कुछ इशारा करता है कि हम परंपराओं का ध्यान रखते हैं, हम ध्यान रखते हैं कि बजट पेश करने की जो प्रक्रिया है उसमें महत्वपूर्ण क्या है और साथ ही साथ जो हमारी संस्कृति रही है।
और हमारे साथ जुड़े हमारे सहयोगी अखिलेश सुमन। अखिलेश, आपका रुख करेंगे और इस समय आप संसद भवन परिसर में मौजूद हैं और आज का दिन बेहद खास, देश का आम बजट जो है 2022-23 अब से ठीक तीन घंटे बाद जब बजट भाषण शुरू करेंगी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण, सभी की निगाहें काफी उम्मीदों से इस बजट भाषण पे हैं। सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आज के इस बजट को पेश करने को लेकर फिलहाल क्या कुछ तैयारियां हैं और किस तरह के खास इंतजाम?
दूसरी बार कोरोना पीरियड में पेश किया जा रहा है।
और इस लिहाज से जो आपने सुना है और सबको पता है कि इस बार पूरी तरह से पेपरलेस बजट दिया जा रहा है और इसके लिए वित्त मंत्रालय ने एक खास ऐप भी बनाया है। और वित्त, वित्त मंत्रालय का यह ऐप न सिर्फ सांसदों बल्कि सारी जनता एक साथ बजट पेश होने के बाद जब बजट भाषण हो जाएगा उसके बाद वो देख सकते हैं। तो यह एक बहुत ही खास बात है कि आप ऐप के माध्यम से तुरंत बजट भाषण जैसे ही समाप्त होता है वैसे ही आप ऐप के माध्यम से पूरे बजट को एक्सेस कर सकते हैं। एक बात। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि डिजिटल संसद एक, एक ऐप और लाया गया है जो अभी शुरू में लोकसभा की तरफ से लाया गया है और लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला ने इसका उद्घाटन किया। उस पर भी आप पूरा बजट भाषण लगातार सुन सकते हैं और हमारे Sansad TV के माध्यम से तो लगातार सुन ही सकते हैं। तो वह ऐप भी है, उस ऐप के माध्यम से आप कहीं से भी वो बजट भाषण सु-, सुना जा सकता है और उस पर भी वो बजट की प्रति उपलब्ध हो जाएगी। तो यह एक दो महत्वपूर्ण बात है जो कोरोना पीरियड के थर्ड फेज में के बीच से हम गुजर रहे हैं। और उस थर्ड फेज के बीच में एक सबसे जो खतरा ये होता है कि अगर हम कागज़ वाला बजट देते हैं, अगर पुस्तिकाएं देते हैं, तो उसके माध्यम से कहीं वायरस फैल न जाए और उस वायरस के फैलने से एक पूरे एक संकट की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, तो इसलिए ये व्यवस्था की गई है। तो यह एक फिजिकली आप समझ सकते हैं कि फिजिकली जिस तरह से हम सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हैं उसी तरह से हम डिजिटली लोगों को दे रहे हैं ताकि वो रिमोटली कोई भी बजट को एक्सेस कर सकता है, उसको देख सकता है, उसके ऊपर पूरी तरह अपनी राय बना सकता है।
बिल्कुल।
तो यह एक सबसे महत्वपूर्ण बात जो बजट की इस बार ये है। और जैसा कि आप
बिल्कुल, इसके साथ साथ अखिलेश, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण अब से कुछ देर में वित्त मंत्रालय से निकल करके budget की जो उनकी जो प्रति होगी वो एक तरीके से जो बही खाते के रूप में उनके हाथ में वो होता है budget, वो वहां से निकल करके राष्ट्रपति भवन भी जाएंगी। तो ये कितने बजे का समय इसके लिए निश्चित है, इसको लेकर के कोई जानकारी आपके पास?
निश्चित तौर पे पराक्रम, ये जो समय है ये नौ बजे से शुरू होता है और नौ बजे के बाद जो वित्त मंत्री हैं वो पहले राष्ट्रपति के पास जाती हैं और राष्ट्रपति से एक तरीके से औपचारिक अनुमति ली जाती है कि वह राष्ट्रपति अनुमति देते हैं कि हाँ आप budget पेश करें।
जी
और जैसा कि आप जानते हैं कि हर budget सत्र की शुरुआत में राष्ट्रपति ही संयुक्त सत्र को संबोधित करते हैं और जैसा कि कल उन्होंने किया, और उसके बाद राष्ट्रपति से अनुमति लेने के बाद वो एक्चुअली वो नॉर्थ ब्लॉक से निकलती है जो वित्त मंत्रालय का है, और नॉर्थ ब्लॉक में पहले जो होता था कि हलवा खिलाया जाता था और नॉर्थ ब्लॉक के जो भी कर्मचारी जो budget प्रक्रिया में भाग लेते थे वो बिल्कुल एक तरीके से कहें कि वो उनका पूरी बाहरी दुनिया से एक्सेस पूरी तरह बंद होता था।
जी जी जी
और इस बार भी बंद है, न मोबाइल रख सकते हैं आप, न ही कोई है, तो पूरी प्रिंटिंग भी budget की वहीं होती थी। तो चूंकि इस बार पूरी तरह डिजिटली है तो इसलिए इस बार भी और ज़्यादा एहतियात बरता गया है कि कोई भी रिमोटली भी बाहर से संपर्क न कर पाए। और जो जब हलवा बनाने की प्रक्रिया थी वो वहीं बनती थी, इस बार वहाँ नहीं बनेगी, इस बार मिठाई देने की प्रक्रिया है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि भारतीय परंपरा में कोई भी महत्वपूर्ण कार्य होता है तो शुरुआत में मीठे पदार्थ से उसकी शुरुआत की जाती है, तो मिठाई से शुरुआत की जाएगी।
जी।
और निर्मला सीतारमन उसके बाद राष्ट्रपति से मिलेंगी, उसके अनुमति लेंगी और उसके बाद वे फिर आती है यहाँ। उसके बाद देखिए वो कैबिनेट से भी अनुमति लेने की ज़रूरत होती है budget को, क्योंकि कैबिनेट दरअसल budget की पूरी जिम्मेदारी कैबिनेट की होती है और वित्त मंत्री कैबिनेट की जो संस्तुति होती है, कैबिनेट की संस्तुति के मिलने के बाद वह पेश करती है।
जी बिल्कुल।
लेकिन ये जो पूरी लंबी प्रक्रिया होती है, देखिए पराक्रम, budget बनने की प्रक्रिया तकरीबन छः महीने पहले से शुरू हो जाती है और छः महीने पहले से ही सारे मंत्रालयों को, सारे विभागों को यह एक निर्देश दिया जाता है कि उनके क्या डिमांड है, वो क्या चाहते हैं आगे आने वाले budget में, और पिछले budget में उन्हें उन्हें जो एलोकेट हुआ था उसका क्या खर्च हुआ है।
ठीक है, बिल्कुल। ठीक है, ठीक
तो इसी के आधार पे एक budget एस्टिमेट जो एक फाइनल budget आता है जो खर्च हुआ, और उसके बाद एक पूरी तरह से budget के बारे में आती है।
ठीक है, बिल्कुल। और कोरोना की स्थिति में बहुत सारे समीकरण भी बदले हैं, बहुत सारे तरीके भी बदले गए हैं। बहुत बहुत धन्यवाद अखिलेश इस तमाम जानकारी के लिए। आप बने रहिए हमारे साथ, हर अपडेट के लिए हम आपका रुख दोबारा से करेंगे, फिर चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। मैं समझना चाहूंगा सुरोजीत जी, हम सबसे पहले बात कर लेते हैं देश के स्वास्थ्य की। कोरोना महामारी ने भारत सहित पूरी दुनिया को बहुत परेशानी में डाला और ऐसे में अर्थव्यवस्था का एक बड़ा संकट है। ऐसे में हमने देखा कि पिछले वित्तीय वर्ष में हेल्थ पर सबसे ज्यादा जोर दिया गया था। तुलनात्मक रूप से यदि हम देखें तो कोरोना की दूसरी लहर का सामना करने के बाद भविष्य की चुनौतियों से देश के स्वास्थ्य को संभालने के लिए आपको लगता है कि इस बार भी कमोबेश उतना ही जोर हेल्थ सेक्टर पर भी रहेगा?
जी, ये ये तो मतलब तय बात है कि हेल्थ पर फोकस ज़रूर रहेगा, क्योंकि ये सबसे बड़ा चैलेंज हमारे पास जो ये महामारी है वो सबसे बड़ा चैलेंज है। और हमने देखा है कि फर्स्ट वेव, सेकेंड वेव और अभी जो थर्ड वेव चल रही है उसमें किस तरह से रिस्पांस आया है सरकार की तरफ से in terms of ramping up health infrastructure, vaccination.
जी।
So मुझे लगता है कि वित्त मंत्री जैसे वैक्सीनेशन के लिए भी बजट लास्ट टाइम भी बहुत पैसे रखे गए थे और फंड्स रखे गए थे, hospital beds, hospital infrastructure across the country, इसका रैंप अप के लिए इस बार भी बहुत ज़्यादा फोकस रहेगा, क्योंकि अभी देखिए हमारे लिए सबसे बड़ा जो चैलेंज है अर्थव्यवस्था के लिए वो ये महामारी है और इससे निपटने के लिए हमें हर तरह से oxygen, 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 hospital beds, इसके लिए तैयारी करना पड़ेगा।
जी। ठीक बात,
इसका इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर का बहुत बड़ा विस्तार करना पड़ेगा और वो अब वो कंटिन्यूटी रहेगी इस बजट में जो हम पिछले बजट में भी देखे थे।
बिल्कुल।
बिल्कुल ठीक है,
डॉक्टर एस पी शर्मा, आप, आपसे मेरा अगला सवाल है, अगर हम ओवरऑल इंडिया की पब्लिक हेल्थ एक्सपेंडिचर की बात करें तो जो डेटा है मेरे पास, जीडीपी 2015-16 में इसका जो एक्सपेंडिचर है वो ज़ीरो शून्य दशमलव नौ प्रतिशत था, जो कि बढ़कर दो हज़ार बीस इक्कीस में एक दशमलव एक प्रतिशत हो गया। लगातार हम देख रहे हैं सरकार की जो पॉलिसीज़ हैं प्रेजेंट गवर्नमेंट की, चाहे वो आयुष्मान भारत हो, तमाम तरह की पॉलिसीज़ जो रही हैं हेल्थ इंफ्रा को मजबूत करने के लिए, और कोरोना पैंडेमिक के बाद भी जिस तरीके से भारत ने, चाहे वो वैक्सीन हो, वैक्सीन का निर्माण हो, उसको दूसरे देशों में भेजना हो, जो आत्मनिर्भरता हमने पहले से ज़्यादा हासिल की है, वो किस तरह का ट्रेंड सेट कर रही है आगे भी आने वाले वर्षों के लिए, इस क्षेत्र में हम किस तरह की संभावनाएं और देख रहे हैं?
देखिए, संभावना ये है कि हमारा जो हेल्थ एक्सपेंडिचर है वो तीन प्रतिशत के आसपास होना चाहिए आइडियली, जबकि दूसरे देशों में ये कई बार पाँच प्रतिशत और छः प्रतिशत भी है,
जी।
ठीक बात।
लेकिन हम एक प्रतिशत के आसपास पहुंच गए हैं, उससे ऊपर हम सस्टेन कर रहे हैं। और जो मैं बताना चाहूँगा, जो सरकार ने पिछले वर्ष में जो इंक्रीज़ किया हेल्थ एक्सपेंडिचर जो था 135 प्रतिशत से इंक्रीज़ हुआ था, तो इस बार भी आशा है कि सरकार इसमें एक अच्छा बढ़ोतरी करेगी, अच्छा एक जो एक्सपेंडिचर है उसको आगे और बढ़ाएगी। और यहाँ पे मैं ये भी बताना चाहूँगा कि इतने बड़े देश में जो वैक्सीनेशन का प्रोग्राम था, जो पिछले साल में हमने जो माहिरियत हासिल की है, जिसमें एक, एक सौ सत्तावन करोड़, जो कि मैं इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार जो भी लेटेस्ट फिगर है, एक सौ सत्तावन करोड़ वैक्सीनेशन हुए हैं, जिसमें से इक्यानवे करोड़ लोगों को फर्स्ट वैक्सीनेशन और छियासठ करोड़ लोगों को दूसरा वैक्सीनेशन भी लग चुका है।
जी। जी।
तो एक बहुत बड़ी चीज़ है जो कि मैं समझता हूँ कि विश्व में सबसे ज़्यादा जो वैक्सीनेट हुए हैं जो लोग, वो हमारा भारत देश है, जिसमें हमने कोरोना से बचने के लिए इतना भरपूर प्रयत्न किया। तो आने वाले टाइम में मैं देखता हूं कि जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके ऊपर सरकार का ज़्यादा फोकस रहेगा, क्योंकि जो न्यू वेरिएंट बार बार आके दस्तक देते हैं और फिर संक्रमित करते हैं और काफ़ी उथल पुथल मचाते हैं, तो उनको रोकने के लिए हमें ज़रूरी है कि अपना हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर और इंक्रीज़ करें, अपना जो एक्सपेंडिचर है उसको इंक्रीज़ करें और जो एक एक आइडियल लेवल है जो तीन प्रतिशत का जिसकी मैंने बात की, उस तक हमें बहुत जल्द पहुंच जाना चाहिए, सो that कि ऐसी जो महामारियां हैं वो आने वाले टाइम में हमारी अर्थव्यवस्था को, हमारे लोगों को, हमारे ट्रेड को, हमारी इंडस्ट्री को इम्पैक्ट ना करें और हमारी जो अर्थव्यवस्था है वो पूरे विश्व में एक, जैसे अभी हम we are the fastest moving economy right now, तो वो एक जो स्थिति है वो हमारी मेंटेन रहे, क्योंकि हेल्थ की वजह से ही हमारा जो ग्रोथ है वो इम्पैक्ट हुआ है, अदरवाइज हमारे जो फंडामेंटल्स हैं बहुत स्ट्रांग हैं।
ठीक है, ठीक। ठीक। ji. ठीक है।
पिछले वर्ष में अगर हम देखें तो जो चार चीज़ें हमने हासिल की हैं, एक तो सबसे ज़्यादा वैक्सीनेशन जिसकी मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूँ, और दूसरा जो इन्वेस्टमेंट्स जो अब अब हमारे पास जो फॉरेन एक्सचेंज के भंडार हैं वो बहुत ही भरपूर, लगभग कोई 634 अरब डॉलर का हमारे पास भंडार है जो हमने पिछले साल में और इंक्रीज़ किया है।
हम्म जी। ठीक है।
और इसके अलावा हमारे जो रेवेन्यूज़ हैं, जो गवर्नमेंट रेवेन्यूज़, जो कि because of the so many tax reforms, GST, हमारे जो टैक्स रेवेन्यू पेंडेमिक पीरियड में भी इंक्रीज़ हुआ है, एक बहुत बड़ी चीज़ है।
ठीक है।
और इसके अलावा जो uh, हमने रिकवरी जो फास्टेस्ट मूविंग, जैसे आपने बताया पहले कि हम नौ प्रतिशत के आसपास का ग्रोथ हासिल करेंगे, अगले साल के लिए भी हम आठ और साढ़े आठ प्रतिशत के बीच में रहेंगे, तो एक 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 फास्टर लेन जो है कंटिन्यू रहेगी।
जी।
और और जो भारत की जो एक दिशा है और वो पूरे विश्व की प्रणाली में सबसे ज़्यादा अब एक अट्रैक्टिव हम डेस्टिनेशन पे हैं जो ग्लोबल इन्वेस्टर देखते हैं, जिसकी वजह से हमने एफडीआई भी बहुत अट्रैक्ट किया और हमने जो डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट्स थी उनको भी बहुत ज़्यादा भरपूर प्रयास करके उसको बढ़ाया।
ठीक है। ठीक है। हम्म ठीक है सर। ठीक है सर, मैं आऊंगा सुरुचि जी आपके साथ। हमारे साथ डॉक्टर यामिनी भी जुड़ी हुई है। डॉक्टर यामिनी, समझना जरूरी है कि देश के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए सरकार ने ये कहा था कि आम जन तक हम स्वास्थ्य सुविधाएं सुनिश्चित करें, ये प्राथमिकता में शामिल है। ऐसे में प्राइमरी हेल्थ केयर कितना महत्वपूर्ण हो जाता है आपकी नज़र में, उस पर जोर देना कितना जरूरी है?
जी देखिए, बहुत जरूरी है क्योंकि प्राइमरी हेल्थ केयर ही एक ऐसा हेल्थ केयर है जिसमें लोगों तक सुविधाएं पहुंचती हैं और खास तौर पे पेंडेमिक के टाइम ये हेल्थ केयर सिस्टम बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये इसी के द्वारा जो ओवरऑल प्रोडक्टिविटी है वो बढ़ती है।
जी।
कहते हैं कि एक विशियस सर्कल होता है, जो गरीब लोग होते हैं वो क्योंकि जल्दी बीमार पड़ते हैं वो फिर अपने काम पे नहीं जा पाते और क्योंकि वो काम पे नहीं जा पाते उनके जो है उनको पैसे नहीं मिलते और उस पैसे की वजह से वो जो है आगे अपने यहाँ ध्यान नहीं रख पाते, ना खाना कर पाते हैं, ना एजुकेशन कर पाते हैं और ना ही अपने काम पे अच्छी तरीके से कंट्रीब्यूट कर पाते हैं, जिसकी वजह से वो और गरीबी की रेखा में पीछे पड़ते जाते हैं।
और ये भी देखा जाता है कि गरीबी के अंदर लोग ज्यादा से ज्यादा स्वास्थ्य को लेकर के ग्रस्त रहते हैं, जिसके तहत जो है वो एक विशियस सर्कल में आ जाते हैं गरीबी के तहत। जो 137% लास्ट ईयर हेल्थ केयर सेक्टर पे इन्वेस्टमेंट की थी, उसका काफी हद तक फायदा पहुंचना चाहिए उन गरीब लोगों पे, क्योंकि वो बुनियादी जो सुविधा है, सुरक्षा है और प्रोडक्टिविटी की नेसेसिटी है वो बढ़ती है।
हम्म। जी।
जी।
और इससे पूरा ओवरऑल जो जैसे आयुष्मान भारत है या फिर ये हेल्थ केयर सिस्टम है, ये गरीबों को सुरक्षा देता है आगे बढ़ने के लिए और उस गरीबी के जो सर्कल है उससे बाहर निकलने के लिए।
हम्म।
जी बिल्कुल।
ठीक है।
हमारे साथ डॉक्टर यामिनी जुड़ी हुई थी और मोनिका हलन भी हमारे साथ हैं, उनके पास मैं आऊंगी। उससे पहले सुरजीत गुप्ता, आप कुछ कहना चाह रहे थे, बताइए।
हम यही कहना चाह रहे थे कि ये इकोनॉमिक सर्वे में अगर आप कल देखें तो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात उसमें कही गई है कि ये जो वैक्सीनेशन स्ट्रैटेजी है, ये वैक्सीनेशन को एक इकोनॉमिक इंडिकेटर के रूप से देखना चाहिए,
जी।
जी।
क्योंकि ये बहुत ही क्रिटिकल है आपकी इकोनॉमी को पूरा तरह से ओपन करने के लिए। कॉन्टैक्ट इंटेंसिव सेक्टर्स जो हैं, जो सर्विसेज सेक्टर है, उसको बढ़ावा देने के लिए, एक कॉन्फिडेंस लाने के लिए।
हम्म।
हम्म।
सो, ये वैक्सीनेशन जो बढ़ाया है और जिस तरह से 75% ऑफ द एडल्ट पॉपुलेशन को कवर किया गया है
हम्म।
हम्म।
और आगे जो स्ट्रैटेजी है, तो मेरे ख्याल से इस बजट में उस पर भी बहुत काफ़ी ध्यान रहेगा।
बिल्कुल, और यहाँ हमें यह भी याद रखने की जरूरत है कि पिछले वित्तीय वर्ष के बजटीय आवंटन में कोरोना के लिए अलग से बजट दिया गया था और उसको लेकर के जिस तरीके से प्रयास किए गए वो अपने आप में महत्वपूर्ण है।
जी बिल्कुल।
मुझे लगता है कि हमारे साथ में मोनिका हलन जी, आपसे ये सवाल बनता है यहाँ पर कि जो चिंता यहाँ पर डॉक्टर यामिनी ने जाहिर की, वाकई में देश का जो कमजोर तबका है वो हर साल स्वास्थ्य सुविधाओं के महंगे होने की वजह से गरीबी रेखा के नीचे भारत की आबादी का बहुत बड़ा तबका चला जाता था। ऐसे में जो तमाम सारे प्रयास किए गए हैं प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र के माध्यम से, जेनरिक दवाइयों के माध्यम से, या फिर जो स्वास्थ्य उपचार से संबंधित जो संसाधन है उनके जो कीमतें कम की गई हैं, आयुष्मान भारत योजना जो चलाई गई है, इनका कितना कुछ व्यापक असर पड़ा है देश के जन सामान्य पर। आपका माइक म्यूट है मोनिका जी।
तो एक मेडिकल एक्सपेंस होता है, उसकी वजह से जो बिल्कुल ब्रिंक पे हाउस होल्ड होता है वो वापस पॉवर्टी में स्लिप होने का बहुत चांस होता है।
जी। जी।
और ये पैंडेमिक की वजह से 20% ऐसी पॉपुलेशन है भारत में बीच में जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करती है, जो फर्स्ट टाइम अर्बन माइग्रेंट है, उनका इस समय बहुत डर है कि वो वापस पॉवर्टी लाइन के नीचे पहुंच जाएंगे।
हम्म।
तो मुझे लगता है इस बजट में एक टारगेटेड योजना उनके लिए लानी पड़ेगी। और ई श्रम कार्ड ऑलरेडी सरकार ने इनके 20 करोड़ लोग उस पर अपना कार्ड ले चुके हैं। ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लिए कार्ड बनाया गया है, उसको आधार से लिंक किया गया है, बहुत अच्छी योजना है।
जी।
मेरा ये मानना है कि अगर जो पीएमजे 5 लाख वाली स्कीम है वो इन लोगों को भी, इनको भी उसका बेनिफिट मिले तो जो मेडिकल एक्सपेंस हो रहा है एटलीस्ट उस वजह से ये लोग वापस पॉवर्टी में नहीं उनका ड्रॉप कर पाएंगे।
जी,
एक तो बहुत जरूरी है कि इनका ध्यान रखना चाहिए। और एक फिर ये बात आती है कि बजट है, पैसा कहाँ से आएगा, तो जो पीएमजे स्कीम है वो जो ऊपर के 40% लोग हैं उनको जो सरकार को कॉस्ट आता है उससे डबल कॉस्ट में उनको खरीदने का मौका दें।
जी।
जी।
अब आप पूछेंगे कि वो लोग क्यों खरीदेंगे, क्योंकि जो प्राइवेट हेल्थ इंश्योरेंस का मार्केट है उसमें मार्केट फेलियर है, पॉलिसीज बहुत महंगी हैं, जब जाते हैं उसमें पूरा पैसा नहीं मिलता है।
हम्म।
तो एक बेसिक 5 लाख का अगर कवर सरकार की तरफ से होगा और जो अमीर लोग हैं, जो वेल ऑफ लोग हैं, वो खरीद पाएंगे, चाहे डबल जो सरकार की कॉस्ट है उस पर, तो हो सकता है वो पैसा इन लोगों के लिए काम आ, आ सके।
ठीक है
जी बिल्कुल।
तो पैसा कम है, जरूरतें ज्यादा हैं, तो कुछ टारगेटेड चीज करनी पड़ेगी इस वक्त, ये मिसिंग मिडल जिसको कहते हैं उसकी हेल्प के लिए।
हम्म।
अमृता, ये बात बिल्कुल ठीक कही इन्होंने कि पैसा कम है, जरूरतें ज्यादा हैं, उसको देखते हुए बजट देना होगा।
बिल्कुल बिल्कुल, और सबसे बड़ी चुनौती इसी को मैनेज करने की है, इस पर संतुलन बिठाने की है। डॉक्टर एसपी शर्मा, मैं आपका रुख करना चाहूँगी और जो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात हेल्थ सेक्टर में रिसर्च को लेकर की जा रही है, आ, हमने देखा कि 2007-8 में बाकायदा एक नया विभाग department department of health research जो है वो बनाया गया, जिसने फुल फ्लेज जो काम करना शुरू किया 2013-14 में, और इस पर अच्छा खासा बजट भी दिया गया। कितना ज़रूरी समझते हैं आप इसको, और अब तक खासकर कोरोना के बाद भी पोस्ट पेंडेमिक जिस तरीके की रिसर्च स्ट्रेटजी हेल्थ सेक्टर के लिए अपनाई जा रही है वो कितनी इंपॉर्टेंट हो जाती है, और आने वाले बजट में भी हम इसके और आगे बढ़ने की क्या संभावनाएं देखते हैं?
जी बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया है, क्योंकि जो रिसर्च है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट हमारे देश की एक बहुत अच्छी प्रणाली बनने जा रही है, जिसकी वजह से हम इनोवेशन की जब हम बात करते हैं कि इनोवेशन करके हम आगे और बढ़ सकते हैं, हम अपनी इनोवेटिव जो इंडस्ट्री है उसको आगे बढ़ा सकते हैं।
जी जी।
तो ये एक यहाँ से ही सिद्ध होता है कि हमने वैक्सीनेशन को खुद डेवलप किया। ये एक बहुत बड़ी चीज़ है जिसकी वजह से हम इतने लोगों को वैक्सीनेट कर पाए, हम अपने खुद प्रोड्यूस की और खुद ही अपने ही देश की भरपाई नहीं की, बल्कि हमने दूसरे देशों को भी एक्सपोर्ट
को भी दिया, बिल्कुल।
बिल्कुल।
किया, उनको भी भेजा, उनके उनको मदद की। बहुत सारे देशों को हमने वैसे मदद की, जैसे उनको एक डोजेस दे दे के। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। आने वाले टाइम में मैं ये समझता हूँ कि जो हमारी रिसर्च एंड डेवलपमेंट है उसमें ओवरऑल अगर हम देखें तो हमारा पीछे कोई इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फोकस नहीं रहा है, लेकिन अभी कुछ वर्षों से, जो पाँच छः वर्षों से जैसे आपने बात की है, तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर सरकार का फोकस और बढ़ा है। आने वाले टाइम में मैं ये समझता हूँ कि इसको और इंक्रीज करना चाहिए, क्योंकि अभी भी जो हमारा एक्सपेंडिचर है that is less than one percent of the total GDP. तो ये बढ़ा के हमें लगभग दो प्रतिशत के आसपास करना चाहिए, जो एक standard advanced emerging and developing economies का एक ट्रेंड है, उसके आसपास हमें जाना चाहिए।
ओके, ठीक है,
तो एक इसमें मैं बात करना चाहूँगा कि हमारी एक पेटेंट पॉलिसी जो है उसके ऊपर सरकार का फोकस होना चाहिए। अभी तक हमारे जो यूनिवर्सिटी रिसर्च है, जो पब्लिक रिसर्च में उसको कैसे यूज़ होना चाहिए, उसके ऊपर एक स्ट्रॉन्ग कोई पॉलिसी नहीं है। बहुत सारे देशों में अच्छे जो यूनिवर्सिटी इंडस्ट्री लिंकेजेस हैं, जो पेटेंट राइट्स हैं, उनके ऊपर जो पॉलिसीज़ हैं बहुत ही ट्रांसपेरेंट हैं। हमें उस पॉलिसी को और ज़्यादा जो इंडस्ट्री फ्रेंडली और पीपल फ्रेंडली बनाने की ज़रूरत है, जिससे कि और ज़्यादा से ज़्यादा जो रिसर्चर हैं इसमें आए और अपने जो इनोवेशंस है उनका वो भरपूर प्रयास करके देश को मदद कर सकें कि हम और आगे बढ़ें और ज़्यादा रिसर्च एंड डेवलपमेंट में हम महारियत हासिल करके दूसरे देशों में भी अपनी जो शाख है उसको बढ़ाएं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। सुरोजीत जी, अब हेल्थ से आगे बढ़ते हैं, बात इंफ्रास्ट्रक्चर की करते हैं। और हमने देखा कि आधारभूत संरचना के विस्तार के लिए बहुत सारे प्रयास किए गए। पिछले बजट में भी स्वास्थ्य के बाद यदि सबसे ज्यादा किसी सेक्टर में ध्यान दिया गया था तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर था। इस बार के यदि इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो बात सड़क निर्माण की हो, बात रेलवे ट्रैक के निर्माण की हो या फिर पोत परिवहन को बेहतर बनाने की हो, हर दिशा में सरकार ने कोशिश की है अच्छा करने की। कितनी उम्मीद रखी जाए इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के बजट से?
जी देखिए, इंफ्रास्ट्रक्चर एक अनदर फोकस एरिया ज़रूर रहेगा, क्योंकि ये बहुत इम्पोर्टेंट सेक्टर है आपके इकोनॉमी को आगे बढ़ाने के लिए।
जी।
तो हमें हमारे पास एक ऑलरेडी हम नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन ऑलरेडी है एक लाख करोड़ से ज़्यादा का, तो उस पर काफ़ी फोकस रहेगा। उसकी किस तरह से हम इन्वेस्टमेंट्स अट्रैक्ट करें। हमारे पास नेशनल एसेट मोनेटाइजेशन पाइपलाइन भी है, जिसका हम देख रहे हैं कि इस साल का जो जो टारगेट है वो उसको कैसे वो मीट करेंगे, उसका स्ट्रैटेजी, आगे की स्ट्रैटेजी।
हम्म।
तो कैपेसिटी, ये जो कैपेक्स के ऊपर जो ध्यान रहेगा वो मेरे ख्याल से काफ़ी ज़्यादा फोकस रहेगा, क्योंकि इसी से आपका आगे जो एक वर्चुअस साइकिल हम जिसको कहते हैं ट्रिगर करने के लिए, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है इंफ्रास्ट्रक्चर। चाहे आपने देखा होगा किस तरह से सड़क निर्माण आगे चल रहा है, ग्रीन फील्ड हाईवेज चल रही हैं, एक्सप्रेस वेज चल रही हैं, और उससे कनेक्टिविटी बढ़ने से जो इकोनॉमिक एक्टिविटी को फिलिप मिलता है वो हम ऑलरेडी देख रहे हैं, और ये एक फोकस एरिया रहेगा।
जी।
और मेरे ख्याल से इस पर भी इसका एलोकेशन बढ़ने की बहुत आशा है हमारी।
बिल्कुल ठीक है।
बिल्कुल, डॉक्टर यामिनी अग्रवाल हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। डॉक्टर यामिनी, हम जानते हैं किसी भी देश के विकास के लिए जो आधारभूत संरचना है वो एक तरह से बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और इस बार कहा भी जा रहा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर पर सरकार का पिछले कुछ वर्षों में खासा जोर रहा है और ये जो गति है वो आगे और तेजी से बढ़ेगी। 2024-25 तक 5 ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी पाने के लिए भारत को बुनियादी ढांचे पर इन वर्षों में लगभग जो अनुमान लगाया गया है वो 1.4 ट्रिलियन डॉलर खर्च करने की आवश्यकता है। मैं आपसे समझना चाहूंगी कि जिस गति से अब तक सरकार चलती आई है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, उसके बाद किस तरह के और कदम उठाने की ज़रूरत है और जो संकेत हमें आर्थिक समीक्षा से मिले हैं खासकर, उससे क्या लगता है कि आने वाले बजट में किस तरह की बातें हो सकती हैं इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर?
कि देखिए, कोशिश रही है सरकार की कि जो भी बुनियादी ढांचा है उसको मजबूत किया जाए और जो आम आदमी की जरूरतें हैं उनको पूरा किया जाए। चाहे आप चाहे आप कोई भी स्कीम देखें, जो पानी पहुंचाने की सुविधा है, इलेक्ट्रिसिटी की सुविधा है, इन और, और सारी सुविधाएं हैं उनको मजबूत किया गया है।
जी।
कोशिश ये भी की गई है कि Sagarmala project, Bharat Mala project, Gati Shakti scheme, national power grid या किसी भी स्कीम की आप बात करें, वो सारी स्कीम्स जो है इंफ्रास्ट्रक्चर पे स्ट्रॉन्ग फोकस दें।
जी।
जरूरी बात यह है कि मनरेगा की एलोकेशंस बढ़ाई जाएं ताकि जो वो एलोकेशंस हैं उससे जो गरीब लोग हैं जिनकी रोजगार गए हैं उनके रोजगार में बढ़त हो और वो सारे लोग उन स्कीम्स के साथ जुड़ सकें जो इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करती हैं।
हम्म।
चाहे वो सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर फिजिकली नहीं क्रिएट किया जा रहा, अगर आप देखें रेलवेज हैं, पोर्ट्स हैं, एयरपोर्ट्स हैं, रोड्स हैं, रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर है, टैप्स के माध्यम से आवास योजना है, ये सारा इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया जा रहा है।
जी।
इसके साथ साथ एक डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर, चाहे वो पेमेंट बैंक्स के द्वारा हो, चाहे वो IT framework के द्वारा हो, इन सब के द्वारा क्रिएट किया जा रहा है।
जी।
कोशिश ये भी की जा रही है कि एक इकोसिस्टम डेवलप हो जिसमें बिजनेसेस को कंटिन्यूअस ग्रोथ मिले।
ओके।
अगर आप प्रोजेक्शंस देखें इकोनॉमिक सर्वे की, तो वो कहती है क्योंकि इकोनॉमी रुकी हुई थी इस पेंडेमिक के कारण, इसलिए हमें नेगेटिव ग्रोथ मिली। जो आगे ग्रोथ मिलने की उम्मीद है वो आठ प्रतिशत है अगले साल से।
जी।
इस साल तो बेस इफेक्ट की वजह से हम मान सकते हैं कि नौ पॉइंट दो के प्रतिशत हमारी ग्रोथ होगी, पर आप देखिए तो एग्रीकल्चर में पॉजिटिव ग्रोथ 3.9 परसेंट की, आपके जो प्रोजेक्टेड ग्रोथ है इंडस्ट्री में 11.2 परसेंट और सर्विसेज में 8.2 परसेंट।
हम्म।
जो ग्रस्त भी है उनको भी एक आगे शक्ति दी जा रही है। कोशिश यही करनी चाहिए कि इकोसिस्टम जो है वो ऐसा डेवलप हो रेगुलेशंस के माध्यम से और स्थिति के माध्यम से कि एक तो गरीबों को पूरी अपॉर्चुनिटी मिले, चाहे वो मनरेगा के द्वारा हो, चाहे वो स्वास्थ्य सुविधाओं के द्वारा हो, और अगर पेंडेमिक में राशन की आवश्यकता हो तो वैसी आवश्यकता आत्मनिर्भर अभियान के द्वारा भी पहुंचाई जाए।
जी।
एमएसएमई को खास तौर पर लोन की सुविधा प्रोवाइड की गई आत्मनिर्भर अभियान एक, दो और तीन के द्वारा, और भी क्रेडिट को कंटिन्यूअसली मेंटेन किया जाए।
ठीक है। ठीक है।
ये सभी चीजें जो है जरूरी है आगे इकोनॉमी को एक स्ट्रॉन्ग पुश देने के लिए। इकोनॉमिक रिफॉर्म साथ के साथ चल रहे हैं, जो चाहे प्राइवेटाइजेशन को लेकर के हो, डिसइन्वेस्टमेंट को लेकर के हो, डीक्रिमिनलाइजेशन को लेकर के हो, फेसलेस टैक्स रिकवरीज को लेकर के हो, ई गवर्नेंस को लेकर के हो, एक सिस्टम के माध्यम से, इन सभी से आगे गति मिलेगी और इकोनॉमी आगे बढ़ेगी।
ठीक है। ठीक है, ठीक है। मैं समझना चाहूंगा एसपी शर्मा जी आपसे, क्योंकि आर्थिक सर्वेक्षण ये बता रहे हैं कि चुनौतियों के बीच भी भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो कुछ बेहतर करेगी दुनिया की तुलना में भी। ऐसे में बात इंफ्रास्ट्रक्चर की हम कर रहे हैं, मनरेगा का यहाँ पर जिक्र हुआ। मनरेगा के लिए वर्ष 2021-22 में आठ करोड़ पचासी लाख लोगों को मनरेगा के तहत रोजगार मिला। इसके लिए अड़सठ हजार दो सौ तैंतीस करोड़ रुपए जारी किए गए थे। इस बजट से हम कितनी उम्मीदें रखें, क्योंकि देखिए ये सीधा सीधा जो जुड़ाव है वो देश के उस जमीन से जुड़े हुए आदमी से ही ये सवाल, ताकि उसकी जो आर्थिक स्थिति है उसको थोड़ी सहायता मिल सके, उसकी आजीविका बेहतर हो सके।
जी बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया है, क्योंकि ये एक हमारा जो डिमांड साइड जो इकोनॉमिक्स है उसको भी बूस्ट करता है।
हम्म।
जब हम मनरेगा में एलोकेशन से इंक्रीज करते हैं तो हमारी डिमांड भी इंक्रीज होती है, क्योंकि डिमांड इस टाइम पे बहुत बड़ा फैक्टर है जो भारत की अर्थव्यवस्था को गति देगा। जैसे यामिनी अग्रवाल ने बात की कि इस अर्थ जो ग्रोथ रेट हमने प्रोजेक्टेड जो ग्रोथ रेट्स हैं उनको गति देने की ज़रूरत है।
जी।
तो मनरेगा में मैं समझता हूँ कि सरकार एक अच्छा एलोकेशन लेके आएगी, कम से कम पच्चीस तीस प्रतिशत का जो इंक्रीमेंट है वो इसमें देखा जाएगा।
ठीक है।
और दूसरा जो बात इंफ्रास्ट्रक्चर की, जो हम कैपेक्स की बात करते हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर एलोकेशंस की बात है, लास्ट ईयर सरकार ने उसको 35 प्रतिशत से इंक्रीज किया था।
हम्म, हम्म।
साढ़े चार लाख करोड़ से साढ़े पाँच लाख करोड़ का एलोकेशन किया गया था इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, जो कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए।
ठीक है। जी।
और इस वर्ष मैं फिर समझता हूं कि उसमें सेम गति में तीस पैंतीस प्रतिशत का इजाफा होगा। लगभग हम सात लाख करोड़ का जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो हम देख रहे हैं कि सरकार इस टाइम पे अनाउंस करेगी। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी जो महत्वपूर्ण बात यह है कि एक सिंगल विंडो सिस्टम जो इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स हैं उनको आगे गति देने के लिए उनकी जो अप्रूवल्स हैं, खासकर जो एनवायरनमेंट अप्रूवल्स हैं, वो बहुत तेज गति से बढ़नी चाहिए।
ठीक है।
क्योंकि पीछे जो देखा गया है नवंबर तक का जो यूटिलाइजेशन था जो कैपिटल एक्सपेंडिचर का, वो लगभग 50 प्रतिशत ही हो पाया था।
हम्म, हम्म।
तो इसको हमें गति देने की जरूरत है कि इसको हम आगे जो जितना भी एलोकेशंस होती हैं उनको उसी वर्ष में अच्छे से प्रयोग में लाया जाए। जैसे कि गति शक्ति स्कीम है, ये एक कनेक्ट करती है पूरी जो गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं, तो इसको और ज़्यादा आगे गति देके इसके इसका जो और इसको इन्वेस्टर फ्रेंडली बना के इसको और गति देने की जरूरत है।
ठीक है। हम्म
और दूसरा जो इन नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन में जो 100 लाख करोड़ से ज़्यादा के एलोकेशन है उनकी फ्रंट लोडिंग होगी तो सर जो इकॉनमी में एक रोजगार पैदा होगा और दूसरा जब रोजगार पैदा होने से डिमांड बढ़ेगी, demand for goods and services, तो फैक्ट्रीज में जो लोग हैं, जो फैक्ट्रीज ओनर्स हैं, they will be able to deploy more and more workforce there in their factories.
जी। ठीक है। यहाँ पर हम दर्शकों को बताना चाहेंगे, सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं वित्त मंत्रालय से वित्त मंत्री आ, आ, निकली हैं। ये सीधी तस्वीरें आप देख पा रहे हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन नॉर्थ ब्लॉक से निकली हैं और अब से कुछ ही देर में वो वित्त मंत्रालय वो पहुंच रही हैं और यहां से वो budget की प्रति लेकर के राष्ट्रपति के पास जाएंगी, उनसे अनुमति लेंगी, जैसा कि हमारे सहयोगी भी बता रहे थे।
बिल्कुल, ये सीधी तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर। मुश्किल जो है अब ढाई घंटे का वक्त बचा है। बेहद अहम और ख़ास दिन आज जब वित्त मंत्री 2022-23 का budget पढ़ेंगी। सुरजीत गुप्ता, आपसे मेरा सवाल एनआईपी नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन को लेकर है। बहुत ही महत्वाकांक्षी ये जो कि लॉन्च किया गया, 111 लाख करोड़ 2020-2025 के लिए वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर पूरी कंट्री में प्रोवाइड कराने के लिए कितना अहम मानते हैं ये कदम सरकार का एनआईपी, और आने वाले दिनों में इसके तहत आप किस तरीके का जो है रोड मैप देखते हैं और इसे लेकर किस तरीके से सरकार आगे बढ़ेगी?
ये सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन वित्त मंत्रालय पहुंची हैं और अब से कुछ देर बाद ठीक 11 बजे वो देश का आम budget पेश करेंगी। वित्त मंत्रालय में प्रवेश करते हुए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन। और मैं सुरोजित जी की हम प्रतिक्रिया लेंगे, उसके पहले आ, हम आपको एक बार फिर बता दें कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन आज देश का आम budget पेश करेंगी। महामारी के दौरान लोगों की जिंदगी भी बदली है और जरूरतें भी, ऐसे में इस budget से लोगों की उम्मीदें भी अलग हैं।
बिल्कुल, तो वित्त मंत्री पहुंच चुकी हैं वित्त मंत्रालय और ताज़ा अपडेट के लिए आ, संसद भवन परिसर से मोहम्मद फातेह टीपू हमारे संवाददाता जुड़ गए हैं। मोहम्मद फातेह टीपू, आपसे जानना चाहेंगे फिलहाल इस वक्त की गतिविधियां क्या हैं और वक्त अब ज़्यादा नहीं बचा है, ढाई घंटे के बाद budget भाषण वित्त मंत्री जो हैं संसद में रखेंगी। फिलहाल इस वक्त क्या गतिविधियां और किस तरह की तैयारियां वहां पर नजर आ रही हैं?
बिल्कुल अमृता, देखिए आपने जैसा कहा कि मात्र ढाई घंटे बचे हुए हैं, जिस तरीके से पूरी देश की निगाहें हैं, क्योंकि देखिए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन का ये चौथा budget है और कोरोना काल का ये दूसरा budget है, जब और ये budget ऐसे वक्त में आ रहा है जब देश कोरोना की तीसरी लहर से जूझ रहा है, तो ऐसे में चाहे वो आम हो ख़ास हो, तमाम लोगों को budget से काफ़ी उम्मीदें हैं। यहाँ संसद भवन परिसर में तमाम तैयारियां पूरी हो चुकी हैं और बस इंतज़ार है कि किस तरीके से वित्त मंत्री यहाँ पर राष्ट्रपति के औपचारिक अप्रूवल के बाद यहाँ पर आएँ और उसके बाद में दस बज के दस मिनट पर कैबिनेट की बैठक होगी, उसका अप्रूवल होगा।
जी।
उसके बाद में ग्यारह बजे ठीक लोकसभा में बजट भाषण की शुरुआत होगी। देखिए, जिस तरीके से अभी हमारे सहयोगी पराक्रम कह रहे थे कि कोरोना काल में लोगों की ज़रूरत भी बदली है और उनकी प्राथमिकताएं भी बदली है, तो ऐसे में काफ़ी सारे उम्मीदें हैं कि बजट में किस तरह से लोगों की उम्मीदों पे बजट खरा उतरे।
जी।
तो फिलहाल यहाँ पे सारी तैयारियां अमृता पूरी हैं और 11 बजे ठीक लोकसभा में बजट भाषण की शुरुआत हो जाएगी।
टीपू, आप संसद भवन परिसर में मौजूद हैं, हम चाहेंगे आप दर्शकों को बताएं कि किस तरीके की व्यवस्थाएं की गई हैं कोविड प्रोटोकॉल को ध्यान में रखते हुए। दो पारियों में सदन चलना है, ऐसे में आ, क्या कुछ आ, कोरोना को लेकर के आ, जो सावधानियां हैं वो बरती गई हैं सदन के भीतर, किस तरीके की बैठक व्यवस्था रखी गई है सांसदों की?
देखिए, जिस तरीके से कोविड का टाइम चल रहा है, 48 घंटे पहले ही आपको मालूम है कि लोकसभा स्पीकर के निर्देशन के बाद में जो आरटीपीसीआर टेस्ट है वो हो चुके हैं। उसके अलावा जो गैलरी है उनका भी उपयोग किया जाएगा सांसदों के बैठने के लिए और सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन किया जाएगा।
जी।
तो जो व्यवस्था है वो चाक चौबंद है और कहीं भी किसी भी तरह की चूक ना हो जाए तो संसद भवन परिसर का एक एक एम्प्लॉय, एक एक अधिकारी, एक एक जो यहाँ पे मुस्तैद है वो पूरी तरीके से अपने कर्तव्य को और अपने फ़र्ज़ को अंजाम दे रहा है कि जो आज का जो ऐतिहासिक बजट आने जा रहा है वो पूरी तरीके से वो पेश हो सके।
जी। जी।
पराक्रम।
जी बिल्कुल, शुक्रिया बहुत बहुत मोहम्मद फातेह टीपू। आगे अपडेट के लिए आपके पास रुख करेंगे। सुरजीत, जो सवाल मैंने आपसे पूछा था एनआईपी नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन को लेकर, मैं चाहूंगी उसका जिक्र करते हुए कितना महत्वपूर्ण रही सरकार की योजना और आने वाले दिनों में इसे लेकर किस तरीके से सरकार ने रोड मैप बनाया है।
देखिए, इसके ऊपर काफ़ी डिटेल्ड स्टडीज़ आई हुई हैं, एक डिटेल्ड रोड मैप भी है।
हम्म।
और आ, मैं इसमें कहना चाहता हूँ कि देखिए, जैसा जैसा आपका अर्बनाइजेशन बढ़ेगा तो आपका नीड फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगी, क्वालिटी ऑफ लाइफ को बढ़ाने के लिए अच्छी सुविधाएं प्रदान करने के लिए कनेक्टिविटी ज़रूरी होगी, लॉजिस्टिकल सपोर्ट ज़रूरी होगी, एनर्जी, आप किस तरह की एनर्जी यूज़ करेंगे, तो ये सारी चीज़ों पर ध्यान एक डिटेल रोड मैप सरकार के पास है, उस पर काम भी चल रहा है।
जी। बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
कैसे इसकी फंडिंग हो, कैसे हम अट्रैक्ट करें डिफरेंट इन्वेस्टर्स को from domestic plus overseas.
hmm. Hmm.
So इस ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्लान है ये कंट्री का इंफ्रास्ट्रक्चर को अपग्रेड करने के लिए और जो ईज़ ऑफ लिविंग और बढ़ाने की जो
बिल्कुल।
जी।
बात करते हैं सिटीजन्स के लिए, वो उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा और इस पर काम चल चल भी रहा है, बहुत दिन से हम देख रहे हैं और
बिल्कुल।
ठीक है, ठीक है।
आगे भी चलता रहेगा।
शर्मा जी, इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ा हुआ एक बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। हमने देखा कि सरकार की कोशिश है कि भारत के हर नागरिक को घर मिले और उसको लेकर के हर घर योजना भी लाई गई, उसकी मॉनिटरिंग भी की गई और जो मध्यम वर्गीय लोग हैं उनको आर्थिक सहायता भी दी गई प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत। एक घर बनने का मतलब 250 इंडस्ट्रीज को रोजगार मिलना है, काम मिलना है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। इसे आप कैसे देखेंगे? हर घर का सपना साकार हो और उसमें जो सरकार के प्रयास है वो कितने महत्वपूर्ण है?
देखिए, उसमें सरकार के प्रयास ही बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि सरकार अगर उसको गति देगी तो तभी लोगों को घर मिल पाएगा।
ठीक है।
तो इसमें ज़रूरी है कि हम थोड़ा सा लोगों को राहत, जैसे मिडिल क्लास है उनको जो टैक्सेस में राहत अगर मिले, जो जैसे कि अभी दो लाख रुपए तक ही जो टैक्स में है वो रिबेट मिलता है, उसके ऊपर टैक्स नहीं लगता है जो हम इंटरेस्ट पे करते हैं, तो उसको सरकार को इंक्रीज कर देना चाहिए, जिससे कि लोगों का और रुझान, जैसे कि अभी बहुत सारे घर तो मौजूद हैं लेकिन उनके बिक्री की में थोड़ी कई बार बाधा रहती है, तो लोगों का और आकर्षण बढ़े जिससे कि जो जिन ज़रूरतमंद हैं उनको घर मिल पाए।
जी। जी।
और दूसरा यहाँ पे मैं ये बताना चाहूँगा कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए जो आपने हाउसिंग की बात की है, ये एक मेन इंग्रेडिएंट है। इससे कंस्ट्रक्शन सेक्टर में भी एक्टिव गति आती है और कंस्ट्रक्शन सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जो एग्रीकल्चर के बाद सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करता है।
ठीक है।
जी।
तो इससे एक रोजगार के संसाधन भी और पैदा होंगे, लोगों को घर भी मिल पाएगा और इकॉनमी में भी गति आएगी और हमारी ग्रोथ भी स्ट्रांग होगी।
बिल्कुल ठीक है।
बिल्कुल। और आम बजट 2022-23 11 बजे जब लोकसभा में वित्त मंत्री बजट भाषण पढ़ेंगी, लेकिन उससे पहले जो जनता है उसकी काफी उम्मीदें हैं इस बजट से। आइए सुनते हैं जनता क्या चाहती है आज वित्त मंत्री से।
जो एफडी हैं, अगर कोई बुढ़ा आदमी करता है, उसने थोड़े वो पैसे जोड़े हैं अपने बुढ़ापे के लिए, इलाज के लिए, तो उस एफडी पे थोड़ा सा ब्याज ज़्यादा करना चाहिए। कानून थोड़े से मुलायम करने चाहिए एफडी पे।
तत्कालीन परिस्थिति में इस समय आम आदमी की जो चिंता है शिक्षा और स्वास्थ्य को लेकर के है। हर आदमी इससे प्रभावित है, तो हमारी इच्छा है कि सरकार इन दो विषयों को लेकर के ज़्यादा से ज़्यादा अपनी भागीदारी करे, जिससे कि आम लोगों को सहज और सरल और सस्ती व्यवस्थाएँ प्राप्त हो सके।
इस बार इस बजट में जो कोरोना से रिलेटेड है हेल्थ इंश्योरेंस, उसके लिए छूट की लिमिट बढ़ाई जाए और कम से कम दस हज़ार रुपये कम से कम इन्होंने ये मेडिकल क्लेम की छूट देनी चाहिए।
कोविड काल से जो है काफ़ी हमारे जैसे कमाने खाने वाले लोगों को काफ़ी नुकसान हुआ है, काम धंधे भी ख़राब हो गए हैं, तो इस बारे में जो है गवर्नमेंट को सोचना चाहिए, कुछ भत्ता देना चाहिए।
जो सेक्टर पब्लिक से रिलेटेड है, बैंकिंग है या दूसरी चीज़ें हैं, वो कहीं ना कहीं सहयोगपूर्ण रहे।
बजट में फंड आना चाहिए। ये है कि महिला सुरक्षा के लिए ये चीज़ मैं कहूँगी ज़्यादा से ज़्यादा आना चाहिए, ताकि आने वाली और महिलाएं जो ये सोचती हैं कि नहीं हमसे नहीं होगा, हम नहीं कर पाएंगे, ये उनके मन से भय निकलना चाहिए।
गरीब आदमी को थोड़ा ध्यान दें, जैसे हम रेड़ी पटरी वाले हैं, दुकानदारी नहीं हो रही, खर्चे बढ़ रहे हैं।
तो देश की आम जनता की बहुत खास उम्मीदें हैं और इन्हीं उम्मीदों से जुड़ा हुआ अगला सवाल मेरा डॉक्टर यामिनी आपसे। देखिए, हम बात करें यदि कर व्यवस्था की तो टैक्सेशन में बीते सालों में कोई बड़ा बदलाव नहीं किया गया है। ऐसे में लोगों की उम्मीद बहुत ज़्यादा है और ख़ासतौर से जो सर्विस सेक्टर के लोग हैं उनकी उम्मीद कुछ ज़्यादा है। इसमें स्टैंडर्ड डिडक्शन जो पचास हज़ार है उसे साठ हज़ार करने की बातें की जा रही हैं। साथ ही साथ जो ढाई लाख तक छूट थी उसे तीन लाख तक बढ़ाए जाने की बात भी कही जा रही है। क्या ये संभव है? क्योंकि यदि अगर ऐसा होगा तो ये हम कह सकते हैं कि आठ साल बाद इस तरीके का बड़ा बदलाव कर व्यवस्था में किया जा सकता है।
जी देखिए, जो कर व्यवस्था है उसको काफी हद तक रैशनलाइज किया गया, जो नई प्रणाली है उसको लाकर के इंडिविजुअल टैक्सेस में जो रिडक्शन की गई वो दी गई नई प्रणाली के अंदर, जहाँ पे लोगों को सुविधा दी गई कि अगर वो बचत करते हैं तो वो पुरानी प्रणाली के तरफ जाएं और अगर वो खर्चा करते हैं, खास तौर पे जो गरीब लोग हैं जिनके खर्चे ज्यादा होते हैं और बचत कम होती है,
जी।
जी।
उन्हें कम टैक्स देना पड़ेगा।
जी।
कोशिश ये भी की गई है कि जो प्रणाली है उसमें डिडक्शंस और एग्जेम्पशंस जो है उनको कम किया जाए और ओवरऑल जो है।
ठीक है, आपके पास हम दोबारा से लौटेंगे यामिनी जी। मैं, मैं ये सवाल आपसे लेना चाहूंगा सुरोजी जी। देखिए, बहुत महत्वपूर्ण है। भारत में लगभग सात करोड़ लोग ऐसे हैं जो कि नौकरी पे, पेशा होकर के डायरेक्ट टैक्स देते हैं। ऐसे में उनकी उम्मीदें हैं कि कुछ बचत हो सके, लेकिन इसमें सरकार के राजस्व की जो, जो नुकसान होगा उसकी भरपाई फिर कैसे होगी यदि ऐसा होता है तो? संभावनाएं कितनी है?
देखिए, हर एक बजट में उम्मीद होती है कि टैक्स रेट्स कम होंगे, लेकिन एक अगर आप दिशा देखें इस, इस सरकार में तो ज़्यादा रेट्स कर ऊपर टिंकर करने की कोई खास वो न, वो फोकस नहीं रहा है और वो सही दिशा है।
जी। ठीक है।
लेकिन देखिए अभी राजस्व का स्थिति भी बहुत अच्छा है, रोबस्ट रेवेन्यूज़ है, चाहे वो जीएसटी हो चाहे डायरेक्ट टैक्सेस हो, तो एक हेडरूम है, रिलीफ कुछ छोटी, लेकिन पूरा बजट का फोकस जो है वो रिकवरी को शील्ड करना है।
जी।
जो रिकवरी अंडरवे है तो आप ऐसा एक कद, ऐसा कदम ना लें जिससे आप you know purse strings जो हम बोलते हैं कि आप खोल दें और फिर आ, आपको दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि देखिए अभी भी रिकवरी पूरी तरह से चल रही है, मतलब ये एक इसको एक मोमेंटम देना है, तो फोकस उस पर रहना चाहिए।
ओके। जी।
रिलीफ ठीक है, आप स्लैब्स में थोड़ा कर सकते हैं या टिंकरिंग थोड़ा बहुत इधर उधर कर सकते हैं, लेकिन रेट में मेरे ख्याल से आ, हम शायद आ, इस इस बजट में नहीं आ, आशा कर सकते हैं, क्योंकि जाहिर है कि फोकस रिकवरी को हेल्प करना है।
ठीक है, ठीक है,
बिल्कुल, मोनिका हलन हमारे साथ हैं, मैं चाहूँगी कि उनका रुख कर लें। मोनिका, चूँकि उम्मीदें सबकी ज़्यादा हैं, खासकर टैक्स स्लैब्स को लेकर आठ सालों के बाद ये उम्मीद की जा रही है कि शायद इसमें कुछ बदलाव देखने को मिले, लेकिन सरकार का डायरेक्ट टैक्स रिजीम के इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर पिछले दिनों जो कदम उठाए गए हैं, मैं चाहूँगी आप उस पर भी एक फोकस डालें अपना कि किस तरीके से उसने जो है वो रेवेन्यू जनरेट करने के साथ साथ किस तरीके से इस टैक्स के पूरे सिस्टम को बदला है और साथ ही जो प्रमोशन दिया है इनकम टैक्स कंप्लायंस को लेकर, वॉलंटरी इनकम टैक्स कंप्लायंस को लेकर जो गवर्नमेंट प्रमोट कर रही है, वो किस तरीके से आप देखती हैं?
अमृता, मेरा तो ये मानना है कि जो टैक्स की जब चेंजेस हुए हैं, फेसलेस स्क्रूटनी और uh, ये कोशिश की जा रही है कि टेक्नोलॉजी को बीच में बिठा दिया जाए
जी।
जी।
जो टैक्स के ऑफिशियल्स हैं और जो टैक्स फ़ाइल करते हैं उनके बीच में, क्योंकि सब जानते हैं कि कितना करप्शन रह चुका है और पोटेंशियल कितनी होती है। एक रेंट सीकिंग बिहेवियर होता है जब आपके हाथ में पावर होती है, चाहे बिजनेसमैन हो चाहे वो टैक्स पेयर हो।
हम्म।
तो ये सरकार कंसिस्टेंटली शुरू से ये कोशिश कर रही है कि सिटीजन और ब्यूरोक्रेसी के बीच में टेक्नोलॉजी आ जाए जिससे कि सुविधाएँ बढ़ जाएँ।
जी।
यही हमने देखा है कि टैक्स में भी कोशिश कर रही है सरकार। पर एक इस चीज के ऊपर बात करते हैं कि जो इस समय का जो टैक्स स्ट्रक्चर है उसमें बदलाव आना जरूरी है। इस समय 11 स्लैब्स हैं हमारे और जो marginal highest marginal rate of tax है वो 42.7% है।
हम्म।
इतना तो शायद स्विट्जरलैंड, जर्मनी वगैरह जैसे देशों में होता है, पर उस तरह की हमारे पास सुविधाएँ नहीं है। तो एक तरफ ये है कि एक जो 11 स्लैब है उसको कम करके 3 पे करें, थोड़ा उसमें सुविधा हुई लोगों को ये सोचने में कि हमारा हम किस स्लैब पे आते हैं। जो मैक्सिमम रेट है उसको उनको घटाना पड़ेगा। इस समय शायद ये साल वो साल नहीं है जब वो घटाएँगे, पर अगले 5 साल में ये 42.7 का जो रेट है वो इनकरेज करता है लोगों को अपनी इनकम छुपाने में।
हम्म
और तीसरी चीज ये है कि भारत में हमको चाहिए टैक्स डेमोक्रेसी।
ठीक है।
जी।
जिस हिसाब से लोगों की आमदनी है उस हिसाब से टैक्स नहीं भरते हैं।
जी।
सिर्फ वन जो पॉपुलेशन है उसमें से सिर्फ आंकड़े हैं मेरे पास, 15 मिलियन टैक्स पे करते हैं 1.3 बिलियन की पॉपुलेशन में, और उसमें भी 7% से कम लोग 1.5 लाख से ऊपर की टैक्स भरते हैं।
जी।
और ये सबको पता है कि टैक्स लोग नहीं भरते हैं। तो कुछ प्रयत्न ये करना पड़ेगा कि जो लोग देते हैं टैक्स, जिनके पास कोई उपाय नहीं है, उनको ये ना लगे कि हमारे साथ नाइंसाफी हो रही है।
जी।
हम्म।
टैक्स सबको भरना पड़ता है, पड़ेगा, और उसी से फिर बाकी पैसे आएँगे, हेल्थ, इंफ्रास्ट्रक्चर, R and D, जो भी हमको खर्च करना है
ठीक बात है।
जी।
आएगा तो पैसा या तो टैक्स से आएगा या फिर जीएसटी से आएगा,
जी।
हम्म।
जो इनडायरेक्ट टैक्स है। पर जो डायरेक्ट टैक्स है उसको प्रोग्रेसिव टैक्स मानते हैं।
पर प्रणाली ये रही है कि लोग कुछ ना कुछ निकाल के टैक्स नहीं भरते हैं। तो एग्रीकल्चर टैक्स का भी बहुत ज़रूरी है, पर शायद ये साल वो साल नहीं है जब हम एग्रीकल्चर टैक्स की बात करें।
जी, ठीक है।
पर जो दे सकते हैं भारत में टैक्स, बहुत ज़रूरी है कि आ, सरकार भी सख्ती बरते और जो लोग टैक्स देते हैं वो भी बात करना शुरू करें कि जो टैक्स नहीं दे रहा है वो नाइंसाफी कर रहा है।
हम्म ठीक है।
अमृता।
टैक्स व्यवस्था पारदर्शी बनाई जाए, इसको लेकर के बहुत सारे प्रयास हुए हैं एसपी शर्मा जी। ऐसे में जो टैक्स चोरी की जो बातें की जा रही हैं और उसमें ये कि भाई ये सभी के साथ एक जैसा न्याय हो, और सरकार हम देख रहे हैं बार बार प्रोत्साहन देती है कि नागरिक आगे बढ़कर के टैक्स भरें, तो आपको लगता है कि ये कोशिशें भारत जैसे देश में होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि राजस्व का माध्यम बहुत बड़ा माध्यम है एक कर वसूली।
जी बिल्कुल, मैं मोनिका हलन जी से मैं पूरी तरह सहमत हूँ कि जिस तरीके से वो आंकड़े ही बताते हैं, जो हमारा टैक्स टू जीडीपी रेशो है वो सतारह प्रतिशत के आसपास है, जबकि इमर्जिंग मार्केट की एवरेज भी बाईस प्रतिशत है।
जी। हम्म।
तो इसका सीधे तौर पे मतलब है कि हम पाँच प्रतिशत उनसे नीचे हैं despite the high tax rates. हमारे में कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम है कि या तो लोग टैक्स सही तरीके से पे नहीं कर रहे हैं या वो भरने में असमर्थ हैं, कोई ऐसी कम्प्लेक्सिटीज़ हैं जैसे कि मोनिका जी ने बताया कि ग्यारह ऐसे स्लैब्स हैं। तो हमें सरलता की तरफ बढ़ना चाहिए, तभी टैक्स बेस बढ़ेगा, तभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स पे करेंगे।
ठीक है।
और एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पे ये मैं बताना चाहूँगा कि टैक्स टिंकरिंग की बात या मैं उसके बारे में कि जो लोग अभी दो हज़ार इस इस वित्त वर्ष में, जैसे जब ये वित्त वर्ष शुरू हुआ तभी से सेकेंड वेव ने हमें हिट किया था और बहुत सारे बहुत सारे लोग इससे इम्पैक्ट हुए हैं।
जी।
तो जो भी लोग हॉस्पिटलाइज हुए हैं, जिनका हॉस्पिटलाइजेशन में एक्सपेंडिचर हुआ है, उनको कम से कम उस एक्सपेंडिचर से टैक्स से राहत अगर दे दी जाए इस वर्ष में, जो आने वाला वर्ष है, कि उतने का वो उनको टैक्स नहीं लगेगा, तो एक बहुत बड़ी राहत होगी, खासकर उन लोगों के लिए जो इम्पैक्ट हुए हैं, जिनको हॉस्पिटलाइजेशन हुआ।
हम्म जी।
कई बार एक एक फैमिली से कई कई लोग हॉस्पिटलाइज हुए हैं, तो उनको कोई ऐसी राहत ज़रूर मिलनी चाहिए जो उनके ये इस पेंडेमिक की वजह से उनको इम्पैक्ट हुआ, उनके खर्चे बढ़े और वो डिस्पाइट हाई इन्फ्लेशन उन्होंने फिर भी अपनी हेल्थ को मद्देनज़र रखते हुए इनके इसके ऊपर बहुत एक्सपेंडिचर किया।
ठीक बात। ठीक ठीक
बिल्कुल।
तो मेरा ये एक सुझाव है कि ऐसा अगर सरकार ऐसा कुछ सोच के उनको राहत, एक ये बहुत बड़ी राहत होगी लोगों के लिए।
जी। ठीक
बिल्कुल, तो उम्मीद की जा सकती है कि इस दिशा में भी कुछ प्रयास जो हैं वो होंगे। सुरजीत गुप्ता, एक बहुत ही अहम सवाल कि जब हम भारत को ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने की बात करते हैं और लगातार प्रधानमंत्री अपने भाषणों में इसका जिक्र करते हैं, तो पीएलआई स्कीम का जिक्र करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और संसद के समक्ष जब राष्ट्रपति ने कल अपना अभिभाषण दिया था तो उस पर भी उन्होंने कहा था कि जो पीएलआई स्कीम है वो न केवल भारत को ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में स्थापित करेगी बल्कि रोजगार के लिए 60 लाख से अधिक अवसर भी उपलब्ध कराएगी। कितनी महत्वपूर्ण है स्कीम और जिस तरीके से स्कीम पिछले सालों में लॉन्च की गई, इस दिशा में आगे बढ़ते हुए और क्या कदम देखेंगे हम इस बजट में?
नहीं, इसमें देखिए काफ़ी काम हो चुका है और ऑलरेडी हम देख रहे हैं तेरह सेक्टर्स में हम पीएलआई स्कीम का अनाउंसमेंट हुआ है।
जी जी।
जी।
और आप देखें अगर स्मार्टफोन की मैन्युफैक्चरिंग हो तो उसका भी एक जो नेटवर्क है वो विस्तार विस्तार हो रहा है।
हम्म
हम्म।
बड़े बड़े कंपनियां जो हैं उस वो सेटअप कर रही हैं फैसिलिटीज़ फॉर स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरिंग, यहाँ से एक्सपोर्ट भी हो रहा है।
जी।
आप अगर बैटरीज़ के देखें, एसीसी बैटरीज जो अभी पीएलआई स्कीम, उसमें जो रिस्पांस रहा है वो 50 गीगावाट का कॉन्ट्रैक्ट था, उसमें आपको 105 गीगावाट का रिस्पांस आया है।
जी।
तो बड़े बड़े कंपनियां हैं इसमें, तो मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने में इसका बहुत बड़ा अहम योगदान रहेगा।
हम्म।
बिल्कुल।
और हमने देखा है कि किस तरह से सारे स्कीम को डिवाइस किया गया और आगे किस तरह से प्राइवेट प्राइवेट सेक्टर को अट्रैक्ट करने के लिए, और एक आ, हम देखते हैं कि जो ग्लोबल शिफ्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग हम देख रहे हैं चाइना से आ, भारत के लाने में, इस पर बहुत मदद करेगा।
जी।
और आ, मेरे ख्याल से आगे और सेक्टर्स में भी आएंगे, ये तेरह से ज़्यादा एक्सपैंड होगा ये सेक्टर्स।
हम्म।
और मैन्युफैक्चरिंग, शेयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग हमारी इकोनॉमी में बढ़ाने में और मेक इन इंडिया जो आत्मनिर्भर भारत का जो स्लोगन है
जी।
जी।
उसको स्ट्रेंथन करने के लिए बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा।
सुरोजी जी, आपने मैन्युफैक्चरिंग का जिक्र किया, make in India, made in India, Atmanirbhar Bharat, तमाम सारी ऐसी कोशिशें हैं कि भारत के जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है उसको हम और ज़्यादा मजबूती दें। ऐसे में बहुत बड़ा सवाल है कि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बीच के अंतर को पाटना, उनके अंतर को कम करना, मतलब इंपोर्ट हम कम करें, एक्सपोर्ट को हम बढ़ावा दें, और ये तभी संभव होगा जब हम मैन्युफैक्चरिंग पर ध्यान देंगे।
बिल्कुल।
ये इस पर बजट की कितनी बड़ी जरूरत है और क्या कुछ फोकस सरकार का हो सकता है?
So, जैसे सर डॉक्टर शर्मा ने कहा था कि you know ये प्रोसेस रिफॉर्म्स जो ज़रूरी हैं, जिससे अप्रूवल्स हुए
हम्म।
हम्म।
और किस तरह से आप इंडस्ट्री को हेल्प कर सकते हैं, किस तरह से प्राइवेट सेक्टर को अट्रैक्ट कर सकते हैं, किस तरह से बाहर की डोमेस्टिक ओवरसीज़ कैपिटल को आप अट्रैक्ट कर सकते हैं, तो ये ये स्टेप्स बहुत इंपॉर्टेंट होगा बजट में।
जी।
खैर एक बजट में तो मतलब ये तो ईयर लॉन्ग स्टेप्स लेते रहते हैं सरकार।
ठीक है,
हम्म।
और एक्सपोर्ट्स आप अगर देखें इस पेंडेमिक के बाद इस regularly seven months record exports हो रही हैं।
ठीक ठीक।
सो ये also it will depend on कि किस तरह से आप मार्केट लिंकेजेस बाहर बढ़ाते हैं, एक्सपैंड करते हैं अपने एक्सपोर्ट बास्केट को, और ग्लोबल सिचुएशन क्या रहेगी, तो इस पर भी बहुत डिपेंड।
ठीक है।
लेकिन इंसेंटिव्स दिए जा रहे हैं,
हम्म।
हम्म।
उसको कैसे और अप्रूवल्स को ईजियर बनाया जाए, सिंगल विंडो क्लियरेंस की बात हो
जी।
हम्म।
रही है, कई सारे मुद्दे हैं इसमें जो मतलब
हम्म।
जो एड्रेस करने की ज़रूरत है।
ऑब्स्टिकल्स बन सकते हैं, उस
ठीक है, ठीक।
जी।
सो ये इस पर हम ध्यान देंगे।
बिल्कुल, डॉक्टर यामिनी अग्रवाल भी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। डॉक्टर यामिनी, हम मैन्युफैक्चरिंग की बात कर रहे हैं और अगर प्रोडक्शन की बात कर रहे हैं तो डिमांड जनरेशन का जिक्र करना यहाँ पर मैं समझती हूँ ज़रूरी है। डिमांड जनरेशन, चूँकि कोरोना के इस काल में हमने देखा कि लोगों की जो क्रय शक्ति है उसमें कहीं ना कहीं थोड़ी कमी देखी गई और इकॉनमी को बूस्ट करने के लिए डिमांड हाई होना, ये बैलेंस बहुत ज़रूरी है। क्या आपको लगता है जो स्टेप्स गवर्नमेंट की तरफ से अब तक उठाए गए हैं वो आ, कितने आ, सटीक बैठ रहे हैं और इस बजट में डिमांड जनरेशन को और बूस्ट करने के लिए गवर्नमेंट क्या कर सकती है?
जी देखिए, सबसे पहला कदम जो उठाया गया है वो वैक्सीनेशन देने का है, क्योंकि जो इकोनॉमी है वो स्टॉल कर गई थी पेंडेमिक की वजह से। जो सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज है वो रुक गई थी और जितनी डिमांड थी वो सभी रुक गई थी क्योंकि पेंडेमिक आ गया था। उसका एक सोल्यूशन जो सबसे पहले निकाला गया वो वैक्सीनेशन था और वैक्सीनेशन के द्वारा लोगों तक वो वैक्सीनेशन बहुत सुचारू रूप में पहुंचाई गई, क्योंकि इतना बड़ा देश है और डेंसली पॉपुलेटेड है, उसमें इसका स्प्रेड कम किया गया या सूचना के द्वारा कोशिश ये भी की गई कि एमएसएमई, महिलाओं और फार्मर्स तक पैसा पहुंचाया जाए पेंडेमिक के दौरान आत्मनिर्भर अभियान एक, दो और तीन के द्वारा, जिसमें तेरह प्रतिशत जीडीपी का कंट्रीब्यूशन रहा है। कोशिश की गई कि हेल्थ सेक्टर को कंटिन्यूअसली कैपिटल एक्सपेंडिचर के द्वारा पैसे दिए जाएं और उसको डेवलप किया जाए। कोशिश ये भी की गई है कि इंफ्रास्ट्रक्चर पे कंटिन्यूअस इन्वेस्टमेंट हो और रेगुलेशंस को ईज किया जाए ताकि लोगों तक जो मैन्युफैक्चरिंग है उसको एक सपोर्ट मिले, चाहे वो पीआईएल स्कीम के द्वारा हो, चाहे टैक्स रेट्स एमएसएमईज के ऊपर रिड्यूस करने की बात हो, चाहे एक जीएसटी लाने की बात हो पूरे देश के लिए, चाहे डिजिटलाइजेशन का प्रोसेस पेमेंट्स के लिए अप्रूव करने की बात हो, इन सभी से जो है गति प्रदान होती है। कोशिश ये भी की गई कि जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर है, खास तौर पे बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर, आप देखिए एक नेशनल पावर ग्रिड की बात हो रही है जिसमें डिस्ट्रीब्यूशन आसानी से हो सकता है, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज की बात हो रही है, उन सभी चीजों के ऊपर ध्यान देते हुए इकोनॉमिक रिफॉर्म्स को स्ट्रांगली लिया गया ताकि जो है जो डिमांड है लोगों की तरफ से और जो प्रोडक्शन है उस सभी को सपोर्ट किया जाए। तो डिमांड अभी पेंटअप अगर चाहे तो जो इंडस्ट्रीज कॉन्टैक्ट वाली इंडस्ट्रीज थी, खासतौर पे अगर आप देखें आ, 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 जो टूरिज्म इंडस्ट्री है, एविएशन इंडस्ट्री है, उन सभी इंडस्ट्रीज में कोशिश की जा रही है कि उनको भी सपोर्ट दिया जाए ताकि वैक्सीनेशन के द्वारा लोग वापस अपने काम पे आ सके।
बिल्कुल, बिल्कुल ठीक है। मैं समझना चाहूँगा यहाँ पर डॉक्टर यामिनी ने बहुत महत्वपूर्ण बात कही। मोनिका जी, हम देख रहे हैं कि बहुत सारे प्रयास तो किए गए हैं, लेकिन उन प्रयासों में जो इकोनॉमिक सर्वे के जो आंकड़े हैं वो आंकड़े ये बता रहे हैं कि विपरीत परिस्थितियों में भी भारत की अर्थव्यवस्था स्थिर रह सकती है। ये कैसे संभव होगा?
Uh, मुझे लगता है कि जो भारत ने uh, uh, दो साल पहले जो कदम उठाए, उस समय ये प्रेशर था सरकार के ऊपर कि 10 ट्रिलियन रुपए खर्च करो, सबको इनकम सपोर्ट दो। उस समय जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने ये कदम उठाया कि हम जो सपोर्ट है उसको बैक एंड करेंगे, क्योंकि अगर लॉकडाउन है ना तो कोई कंज्यूम कर रहा है ना कोई कुछ प्रोड्यूस कर रहा है, तो उस वक्त पैसे देने जो नहीं है हमारे पास, उन्होंने उस जो ग्लोबल एक व्यू था कि भारत को इतने पैसे खर्च करने चाहिए उसको नहीं सुना और तब खर्च करना शुरू करा जब थोड़ी लॉकडाउन खत्म हुआ, लोग बाहर आने लगे, कंजम्पशन प्रोडक्शन दोनों शुरू होने लगा। तो अगर हम दो ढाई साल का ये टाइम देखें और पॉलिसी का जो महत्व है और जो उसका इम्पैक्ट है उसका कोई ये एकेडमिक स्टडी करे तो शायद बहुत अच्छी केस स्टडी है कि ज़रूरी है अपनी जैसे अब जितनी अपनी चादर है उतने ही पैर फैलाने हैं। भारत ने भी वही करा और तब पैसे खोलने की पाइप खोली है जब क्षमता है लोगों को बाहर जाके खरीदने की और लोगों को बाहर जाके काम करने की। तो अगर हम सर्वे के नंबर देखें और देखें कि कितना एक सौ साल में एक बार आती है ऐसी महामारी, उसमें से हम लोग ऑलमोस्ट निकल चुके हैं। तो मुझे लगता है कि हमको कंग्रेचुलेट करना चाहिए पॉलिसी मेकर्स को और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को कि इसमें से इन्होंने ऑलमोस्ट, दुख हुआ है लोगों को, बहुत जाने भी गई हैं, पर इसका इम्पैक्ट इकोनॉमी में बहुत बुरा हो सकता था, जो कि हम देख रहे हैं कि रिवाइवल अब शुरू हो गया और स्टेबलाइज भी हो रहा है।
और आ, मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा यहाँ पर मोनिका जी, आप दोनों का इस चर्चा में हमारे साथ जुड़ने के लिए।